आपके बुक में क्वेश्चन नाइन, नाइन ही कर लेते हैं, कोई बात, लेकिन समस्या आएगी थोड़ी सी। चलो इसको इसी के साथ रखा जाए। चलिए चलिए, होपफुली क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा क्लियर, ठीक है। नहीं दिख रहा हो तो आपकी किताब का क्वेश्चन नंबर नाइन है, ये बुक में देख सकते हैं। बाकी मैं कोशिश तो पूरी कर रहा हूं कि आपको क्वेश्चन यहाँ पे दिखे। सर किताब कौन सी है? सर किताब यहाँ पे आपके लिए है जे आर मोंगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, क्या कहता है क्वेश्चन में। कहता है Shri X retail branch at Allahabad, goods are sent by head office to the branch, mark selling price cost plus twenty five percent. यानी इसने बोल दिया कि भैया कॉस्ट के ऊपर हम पच्चीस परसेंट जोड़ के बेचेंगे, और जो कि सेलिंग प्राइस पे अगर निकालते हो तो ये कन्वर्ट होके बन जाता है twenty percent. All the expense of the branch paid by head office, कोई बड़ी बात नहीं है। All cash collected by the branch from customer and cash sales deposit to the head office, ठीक है सर। फॉलोइंग पर्टिकुलर डिटेल, यहाँ पे ब्रांच एक्सपेंस, अब देखो क्या कहता है, prepare branch stock account, branch debtor account, branch expense account भी बोल दिया इसने, और ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट बोल दिया है। तो एक्सपेंस अकाउंट नॉर्मल यानी एक अकाउंट में बना के दिखा दूंगा और कैसे होता है, सिंपल वहां से एक खर्चा उठा के निकाल के दिखाना है। हम अभी ब्रांच एक्सपेंस को अवॉइड कर देंगे, हम इसी के अंदर एडजस्टमेंट कर दूंगा मैं, ठीक है। अब देखो डेटर का बैलेंस ओपनिंग दे दिया, क्लोजिंग दे दिया, सर यहाँ तो यूज नहीं है क्योंकि इस सवाल में इसने स्पेशली बोल दिया कि भैया तुम्हें डेटर तो बना के दिखाना ही दिखाना है। तो अब मेरी मजबूरी बन जाती है कि मुझे डेटर अकाउंट बना के दिखाना ही पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है। चलिए सर सबसे पहले हमें ओपनिंग कुछ बैलेंसेस गिवन है उसको लिख लेते हैं। टू बैलेंस बीडी, बताओ डेटर का बैलेंस क्या है सर? बारह हजार। और इधर लिख लेते हैं बाय बैलेंस सीडी, कितने हैं? चौदह हजार। बहुत सिंपल चैप्टर है, बहुत ही सिंपल, बस आपको कोऑर्डिनेट करना होगा और प्रैक्टिस करना होगा, और आपने प्रैक्टिस कर लिया तो एग्जाम में पूरे पक्के मार्क्स हो गए। अब कहता है inventory with the branch, opening stock दे रहा है और क्लोजिंग स्टॉक दे रहा है, तो इसको तो यहां लिख देते हैं टू बैलेंस बीडी कह दो या ओपनिंग कह दो। कितने हैं बैलेंस बीडी? सोलह हजार। और बाय बैलेंस सत्रह हजार, ठीक है। अब आगे देखते हैं, कहता है कैश सेल्स कर रहा है, तो यहां पे आएगा बाय कैश सेल्स, कितने का है? साठ हजार का। आगे क्या कहता है, total amount deposit to HO during the year, हमने जो पैसा जमा करवाया है किसको, हेड ऑफिस को ड्यूरिंग द ईयर। तो आप ध्यान से सोचना, मैं यहीं पे कैलकुलेशन करता हूं। भैया हमने हेड ऑफिस को कितना पैसा भेजा, एक लाख, और आपको अच्छे से पता है जिसमें से साठ हजार रुपए तो आपके नगद सेल के थे, तो आपके बाकी कलेक्शन फ्रॉम डेटर आए होंगे। आपने टोटल एक सत्ताईस जमा करवाया हेड ऑफिस को, तो कहां से आएंगे पैसे आपके पास? एक तो नगद बेचोगे वो और एक डेटर से मिलेगा वो। तो इसका मतलब सर एक सत्ताईस में से अगर आप साठ हजार माइनस कर दो तो यहाँ पे जो आता है सिक्सटी सेवन आपको किससे मिला होगा, डेटर से, तो ये यहाँ आ जाएगा बाय कैश कितने, सड़सठ। आपको थोड़ा पता लग सकता है सर हमें कैसे पता चलेगा ये सारी बातें, ओनली प्रैक्टिस से, और मैं इतने क्वेश्चन करा रहा हूं जिससे कि आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे क्या कहता है सर, इसका यूज हो गया रिटर्न टू एटो, एचओ, एचओ को रिटर्न कर दिया तो बाय गुड्स रिटर्न कितने के, पांच हजार। एचओ वाला तो यहां आता है। इसके बाद कहता है सैलरी पेड, तो सर पी एंड एल का पार्ट होगा सैलरी तो, हालांकि इसमें एक्सपेंस अकाउंट बोला है लेकिन हम अभी सीख रहे हैं तो यहां पे बना देते हैं टू सैलरी।
कितने रुपए सैलरी है, कौन पेमेंट कर रहा है, मतलब ही नहीं है। आगे रेंट भी यहीं आ जाएगा चार हजार पी एंड एल में। और डिस्काउंट अलाउड टू कस्टमर, तो डिस्काउंट, डिस्काउंट भी यहीं आएगा और डेटर में भी जाएगा, और डेटर में भी जाएगा बाय डिस्काउंट दो हजार। बैड डेट्स यहां भी आएगा, बैड डेट्स कितने हैं बैड डेट्स, और कहां जाएगा सर, डेटर में भी जाएगा बाय बैड डेट्स कितने, एक हजार। और क्या है, स्पॉइलेज। स्पॉइलेज हमारा नुकसान है जो कि हो जाता है, उसे एबनॉर्मल लॉस की कैटेगरी में रखेंगे, तो बाय स्पॉइलेज हम इसको डिटेल में कल सुबह वाली क्लास में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है ना। डिटेल में मैं एबनॉर्मल और नॉर्मल लॉस पे बिल्कुल डिटेल में डिस्कस कर लेंगे कल वाली क्लास में। अभी जस्ट ये क्या है हमारा, मैं लिख देता हूं, ये एबनॉर्मल लॉस है अभी के लिए। तो चलिए सर <coughs> अब सारी चीजें हमने पुट कर दी यहाँ पे। अब इस अकाउंट से आप खुद सोचो क्या निकल सकता है, यानी हमारा क्रेडिट ज्यादा है, सड़सठ हजार, दो हजार, एक हजार, चौदह हजार, एटी फोर बन रहा है ये, और इधर भी बन गया, और यहाँ क्या आ गया, क्रेडिट सेल्स सेवेंटी, और इसका इस्तेमाल कहाँ होगा, स्टॉक अकाउंट में। किससे याद आया, तो कितने आ गए, सेवेंटी टू, ठीक है। अब मजे की बात देखो, सब कुछ गिवन है, स्पॉइलेज भी आ गया, यहाँ पे गुड सेंट तो है नहीं, तो अब जो बैलेंसिंग फिगर निकलेगा प्रायोरिटी बेसिस पे, दैट इज गुड्स सेंट, और सारी चीजें आईपी पे दे रखी है क्या? हाँ ये देखो इन्वेंट्री आईपी पे है, तो सब कुछ आईपी पे है, तो आईपी पे ही निकलेगा फाइनली हमारा। तो निकाल लेते हैं, साठ हजार, बहत्तर हजार, पाँच हजार, दो हजार एंड सत्रह हजार। ये आ गया वन फिफ्टी सिक्स, और ये भी आ गया वन फिफ्टी सिक्स, और टू आ जाएगा हमारा क्या सर, सॉरी टू तो आ ही गया हमारा, माइनस सोलह हजार, वन फोर्टी ये आ गया। लो जी स्टॉक अकाउंट कंप्लीट। अब हमें इसके लोडिंग को निकालना है, टू वाले को बाय में लेके जाना है, तो बाय सबसे पहले किस पे, स्टॉक रिजर्व, मैं स्टॉक रिजर्व को एसआर लिख दूं तो समझ में आ जाएगा, शॉर्ट फॉर्म थोड़ा सा। स्टॉक रिजर्व किस पे, ओपनिंग स्टॉक पे। सर कितने परसेंट होगा सर, क्योंकि सब कुछ आईपी है तो आईपी पे कितने परसेंट निकालोगे, बीस, तो दैट इज सोलह हजार पे बीस परसेंट बत्तीस सौ। बाय एसआर किस पे, गुड्स सेंट पे। सर एक चालीस पे कितने हो जाएंगे, अट्ठाईस हजार। टू आ जाएगा एसआर किस पे सर, क्लोजिंग स्टॉक पे। क्लोजिंग स्टॉक सत्रह हजार पे बीस परसेंट कितने हो जाएंगे, चौंतीस सौ। और टू गुड्स रिटर्न पे एसआर आ जाएगा, गुड्स रिटर्न, गुड्स रिटर्न पे कितने आएंगे आपके, पाँच हजार पे बीस परसेंट हजार रुपए। और टू स्पॉइलेज पे आ जाएगा एसआर किस पे, स्पॉइलेज पे। स्पॉइलेज पे कितने, दो हजार का बीस परसेंट दैट इज चार सौ, ठीक है। लेकिन स्पॉइलेज वाले में एक काम है, अगर स्पॉइलेज यहाँ आया है तो इसका रिमेनिंग क्या आ जाएगा हमारा, स्पॉइलेज यहाँ आ जाएगा, दैट इज कितना आएगा, सोलह सौ। सर कैसे आया भाई, दो हजार में से नहीं, हाँ दो हजार में से आपके चार सौ माइनस करके, हमेशा एबनॉर्मल के साथ होगा। अगर नॉर्मल होता तो वो क्वेश्चन आएगा तो वो भी देख लेंगे। सब कुछ हो गया मेरे हिसाब से तो, और कुछ रहा तो नहीं। अब सर सेल्स रिटर्न था क्या क्वेश्चन में, नहीं था, अगर होता तो यहाँ पे भी मैं ले लेता सेल्स रिटर्न, है ना। तो ये अकाउंट तो मैच हो गया, अब इस अकाउंट को कर देते हैं फटाफट। चौंतीस सौ प्लस सॉरी बत्तीस सौ प्लस अट्ठाईस हजार इकतीस दो सौ, और इधर आ गया इकतीस दो सौ माइनस में चौंतीस सौ माइनस एक हजार माइनस चार सौ, तो ये आ गया जीपी। आपके बुक में भी दे गिवन होगा जीपी छब्बीस हजार चार सौ, और बाई साइड में आ जाएगा बाई जीपी छब्बीस हजार चार सौ। एक्सपेंस अकाउंट मैं नहीं बना रहा, अगेन बोल रहा हूँ, कोई बच्चा परेशान हो बाद में प्रैक्टिस करे, जो लाइव ना देखे तो मैं आगे बता दूंगा इसको एक्सपेंस कैसे बनता है। माइनस छः हजार माइनस चार हजार माइनस दो हजार माइनस एक हजार और माइनस सोलह सौ, तो जी आगे ग्यारह आठ सौ। चेक करिए टू नेट प्रॉफिट ग्यारह हजार आठ सौ। अच्छा मैंने इसको टोटल नहीं लिखा, छब्बीस चार सौ। तो ये हमारा पूरा क्वेश्चन है, दैट इज कौन सा, स्टॉक debtors system में। थोड़ा उससे अलग है लेकिन मुश्किल नहीं है, अठारह नंबर के हिसाब से तो मुश्किल नहीं है बिल्कुल भी। बताइए क्लियर है, समझ में आया? इसके बाद देखें क्वेश्चन। आ, मैं कुछ क्वेश्चन होमवर्क में भी दे रहा हूँ, कल से वेक कर सुबह करके आओगे। दैट इज ये क्वेश्चन मैं होमवर्क में दे रहा हूँ आपको। हाँ ये क्वेश्चन होमवर्क में है। और।
That is this question also homework में, दो ही क्वेश्चन दे रहे हैं होमवर्क में, हुआ तो ठीक, नहीं तो मैं कराऊँगा। बाकी इसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं मेरे ख्याल जो भी हैं 25 26 27 पता नहीं कितने, आई डोंट नो कितने, हम मेरा कराने में सिर्फ क्या रह गया पार्ट, मुझे क्वेश्चंस को समझाना है और क्वेश्चंस को कराना है। कुछ एक पॉइंट मैंने बीच में छोड़े हुए हैं, उसको मुझे अच्छे से एक्सप्लेन करना है। बाकी चैप्टर का अगर देखा जाए तो 80%, 80% हिस्सा कवर अप हो चुका है इस कॉन्सेप्ट को करने के बाद, ठीक है। सर 25% है, बच्चे कह रहे हैं सर कृष्णा ने कहा सर 25% है, तो हाँ मैंने सुबह वाली क्लास अगर आपने नहीं ली होगी तो कंफ्यूजन होगा। अगर कॉस्ट के ऊपर 25% होता है तो ये सारी के सारी सेलिंग प्राइस है, तो सेल्स पे टेबल लिखवाया था, ऑटोमेटिक कितना हो जाता है 20% मान लेते हैं। अगर आपको ये परसेंटेज समझ में नहीं आता तो आप sales is equal to cost plus GP करके कैलकुलेट करके हर बार आपको निकालना पड़ेगा। दूसरा ऑप्शन ये बनता है, मैंने लास्ट क्लास में बताया था, याद होगा क्या बताया था सर लास्ट क्लास में? लास्ट क्लास में बताया था जैसे कि मान लेते हैं हमारा आ, कोई भी स्टॉक ले लो, चलो मैं इसकी बात कर रहा हूं। हमने कहा था कि भैया सबसे पहले क्या आता है, कॉस्ट, और फिर क्या जुड़ता है इसमें, प्रॉफिट, और फिर क्या बनता है ऐसे सेल्स। आपको सेल्स तो गिवन है, कॉस्ट नहीं गिवन, तो इसको 100 मान लो, और प्रॉफिट कितना था 25, तो ये कितना होगा 125, यानी सबके डिवाइड में 125 रखना है। तो जैसे सवाल है आपका जैसे 14,000 है तो 14,000 डिवाइड 125 इंटू में 25 करोगे तो वही 28,000 रुपए आएगा, ठीक है ना। बात वही है घुमा फिरा के अपने तसल्ली के लिए। देखो एक ऐसा होता है ना कि सर आ, मतलब कि एक अंदर से फीलिंग नहीं आ रही कि सीधा 20 निकाल रहे हो, तो एक सबसे पहले क्वेश्चन करो पूरा लेट करके, फिर एक क्वेश्चन कर लो जैसे कैलकुलेटर पे मैं बता रहा हूँ डिवाइड 125, अगर उसके ऊपर तो, तो डिवाइड हो जाता है परसेंटेज, तो 125 करके कर लो। फिर आप एक बार ऐसे कर लो, जब तीनों चीजें समझ में आ जाएगा तो फिर आप भी ऐसे ही करने लगोगे। बाकी एग्जामिनर जितने भी क्वेश्चन आप देखोगे ना अभी मैं करवाऊंगा तो 99.99% क्वेश्चन उसी परसेंटेज के बेसिस पे होते हैं और एग्जाम में भी वही पूछा जाता है, ठीक है।